दोस्तों, बीते शुक्रवार 17 फरवरी को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी Kartik aryan की फिल्म शहजादा, जिसको आज सिनेमाघरों में चौथा दिन चल रहा है। वैसे फिल्म का सैटरडे और संडे तो ठीक ठाक ही रहा, लेकिन असली परीक्षा तो फिल्म शहजादा की आज से है। तो दोस्तों, बात करने वाले हैं इस वीडियो में शहजादा फिल्म के पूरे चार दिनों के world wide box office collection के बारे में। इंडिया में फिल्म की अभी तक टोटल कितनी कमाई हो चुकी है, वहीं फिल्म का पूरे वर्ल्ड में टोटल कितना कलेक्शन हो चुका है। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप Kartik aryan को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों अगर बात करें फिल्म शहजादा की, तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि अल्लू अर्जुन की फिल्म वेंकटापुरामुलु, जो कि कुछ ही दिन पहले सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी, उसी फिल्म का ऑफिशियल रीमेक थी Kartik aryan की फिल्म शहजादा। रोहित धवन के डायरेक्शन में ये फिल्म बनी थी, जिसको प्रोड्यूस किया था भूषण कुमार, कृष्ण कुमार और खुद Kartik aryan ने। और फिल्म में हमें Kartik aryan के साथ कृति सेनन, परेश रावल और मनीषा कोइराला अहम किरदार में नजर आए थे। फिल्म का बजट लगभग पैंसठ करोड़ रुपए का था, तो वहीं फिल्म को लगभग इंडिया के अंदर 2800 स्क्रीनों पर रिलीज किया गया था। लेकिन अगर बात करें फिल्म के अभी तक के Box Office collection की, तो दोस्तों मैं आपको बताता चलूं कि मंडे के दिन फिल्म के कलेक्शन में लगभग 50% से भी ज्यादा की गिरावट हमें देखने को मिली है। और इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि ऑडियंस को कोई खास ये फिल्म ज्यादा पसंद आ नहीं रही है। वैसे क्रिटिक्स ने फिल्म को पूरी तरह से पहले ही दिन नकार दिया था, लेकिन कहीं ना कहीं ऑडियंस फिर, फिर भी इस फिल्म को देखने के लिए जा रही थी, Kartik aryan को सपोर्ट कर रही थी, लेकिन फिर भी कहानी अच्छी ना होने की वजह से ये फिल्म Box Office पर फ्लॉप होती हुई हमें नजर आ रही है। अगर बात करूं फिल्म के अभी तक के Box Office collection की, तो शहजादा फिल्म ने अपने फर्स्ट डे पर जहां पूरे इंडिया से 6 करोड़ रुपए की नेट कमाई की थी, तो वहीं फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन रहा था पहले दिन का 8 करोड़ रुपए। दूसरे दिन फिल्म ने कमाए थे पूरे इंडिया से 6 करोड़ पैंसठ लाख रुपए। और अपने पहले दो दिनों में शहजादा फिल्म ने जहां इंडिया से 12 करोड़ पैंसठ लाख रुपए की कमाई कर ली थी, तो वहीं फिल्म का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन 15 करोड़ रुपए था। तो वहीं ओवरसीज से फिल्म ने लगभग 2.5 करोड़ रुपए की कमाई कर ली थी और वहीं फिल्म का वर्ल्ड वाइड टोटल कलेक्शन 17 करोड़ 50 लाख रुपए हो चुका था अपने पहले दो दिनों में। उसके बाद अगर बात करें तीसरे दिन के कलेक्शन की, तो संडे के दिन फिल्म के कलेक्शन में हमें उछाल देखने को मिला और फिल्म ने कमाए लगभग 7 करोड़ 30 लाख रुपए। और फिल्म का जो टोटल कलेक्शन है वो इंडिया में नेट हो चुका है 19 करोड़ पिचानवे लाख रुपए। तो वहीं फिल्म वर्ल्ड वाइड में 26 करोड़ 50 लाख रुपए कर चुकी है अपने पहले तीन दिनों में। अब बात करें अगर चौथे दिन यानी कि आज की, तो दोस्तों आज 50% से भी ज्यादा की गिरावट हमें देखने को मिली है और फिल्म लगभग 3.5 करोड़ रुपए पूरे इंडिया से कर रही है। 3.5 करोड़ रुपए करने के बाद फिल्म का जो टोटल कलेक्शन है चार दिनों का वो 23 करोड़ 50 लाख रुपए इंडिया से हो रहा है। तो वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में लगभग 30 करोड़ रुपए के आंकड़े तक पहुंच रही है। वैसे मुझे लगता है कि अगर थोड़ा सा और सपोर्ट मिल जाए, यानी कि जो आने वाला सैटरडे और संडे है उस तक फिल्म चली जाए, तो हो सकता है कि फिल्म अपने बजट तक पहुंच जाए। लेकिन अगले हफ्ते अक्षय कुमार की सेल्फी रिलीज होने वाली है, तो मुझे लगता नहीं कि अब ऐसा हो पाएगा। लेकिन आपको क्या लगता है कमेंट में जरूर बताइएगा।